दस किलोमेटर दूर स्कूल आते जाते दोडने का ऐसा अभ्यास पड़ा कि उतराखंड के सुरेंदर सिंग 10,000 मीटर दोड में नेशनल चेंबियन बन गए अभी तक इस रिकॉर्ड को कोई दोड नहीं पाया है यहां बात हो रही है उतराखंड के अथलीट कोच सुरेंदर सिंग की धर्बशाला में के चैनल के समधादा से उन्होंने अपने विचार साजा किये आपको बता दें सुरेंदर सिंग वर्श 2008 में बीजिंग में आयोजित ऑलम्पिक गेम्स में हिसाले कर 26 वांस्थान भी हासिल कर चुके है सुरेंदर सिंग ने बताया कि उनके गाउं से स्कूल की दूरी लगभग 10 किलोमेटर की थी हर रोज वे पैदल स्कूल आते जाते थे ऐसे में लेट होने पर अधिकतर बार उन्हें दौड कर स्कूल पहुँचना पढ़ता था सुरेंदर सिंग ने बताया कि उन्होंने अपने अभ्यास को निखारा और सीना में बहतर प्रदर्शन करके अथलेटिक्स में अपना नाम कमाया सुरेंदर सिंग ने बताया कि वर्ष 2008 में मोनार केम्प के दौरान दस हजार मीटर दौड में नेशनल रिकॉर्ड बनाया अपने एक टुरिस्ट प्लेस है और बहुत अच्छा यहां पर हम लोगों को फिलिंग अच्छा लग रहा है यहां पर आकर गिए और इस ट्रैक का कोई जबाब निया है लाज जबाब ट्रैक बनाए हुआ इतने हाइट पर इंडिया का फर्स्ट सिंथर्टिक ट्रैक है जहां आपकी नाम नाम पर टैन ताउजन मेटर कभी है और त्री ताउजन मेटर कभी है और यह रिकॉर्ड भी हमने जो है मुणार में हायल्ट्रु ट्रैनिक ऌर्नेके बाद हम लोग एक्सपोजर मिलाता लंड़न में तो सब्सक्राइब तो आपने अपको एक अच्छा महसूस करें तो अपने अपको एक अच्छा महसूस करेंगे उनने हर जी जगह पर सपलता मिलेगी हर नोकरी में उनको वरेता मिलेगी आजकल स्पोर्ट के तुरू बहुत सारी नोकरिया हैं तो कित्केट से इतना मेन नुपनी लग रहा कि ज्यादा फायदा होगा वह चुनिंदा लोगों के लिए है उसके लिए बहुत बड़े टैलेंट हर किसी के अंदर है एक एक टैलेंट है अपने अंदर के टैलेंट को निखारो और एक डेडिकेशन नो करगे ध्रिडिनिस्टा करगे किसी चीज़ कड़ी सपलता मिलती है और मेहनत कीजे सपल वहीगी उत्रकंट के अतलेटिक्स को सुरेंदर सि вами ने कहा कि हर गली महुले में बच्चे और युवा क्रिकेट खेलते हुए मिल जाते हैं को भी बढ़ावा मिले और बहतर खिलाडी देश का नाम चमका सकें के चैनल के लिए धर्मशाला से निप्पी बादल की रिपोर्ट